स्थिति में दक्षिणावर्ती आप शंख आपके घर में होना चाहिए। भवन और विवाह बार बार नहीं बनते, विवाह भी एक बार किया जाता है, भवन भी एक बार ढंग से जीवन में बनता है। वैसे तो अपवाद हर चीज़ का है कि चार बार भवन बन जाते हैं, तीन तीन विवाह हो जाते हैं, लेकिन कोई व्यक्ति नहीं चाहता कि उसका दूसरा विवाह हो। दिल पे हाथ रख के देखें, कोई नहीं चाहता। इसीलिए भवन और विवाह बहुत सोच समझ के किया जाता है। ये सब बातें उसके लिए ही हम Vaastu दोष को जरूर दिखाएं और घर के Vaastu का एक एक कोना, एक एक चप्पा आपके हिसाब से बना होना चाहिए, Vaastu के हिसाब से बना होना चाहिए, तभी आप उस भवन में सुख ले सकते हैं। और आप कहते हैं ना जमीन का प्रभाव नहीं होता, बिल्कुल होता है। आप किसी मंदिर में जाते हैं, आपकी गर्दन अपने आप झुक जाती है। आप वैष्णो मैया के दरबार में जाते हैं, ठंडे पांव चलते हैं, बहुत ज़्यादा ठंडी होती है, लेकिन जय माता की नारे लगाते लगाते वक्त पता नहीं लगता और बड़े लालायित आपकी आंखें हो जाती हैं मैया के दर्शन करने के लिए। जगह का प्रभाव बनता है। शमशान घाट की भूमि में जाते ही इंसान विचार शून्य हो जाता है। मुर्दे को देखते ही इंसान एक सेकंड के लिए विचार शून्य हो जाता है। तो जगह का प्रभाव पड़ता है, वस्तु स्थिति का प्रभाव भी जीवन के ऊपर जरूर पड़ता है।
जी, अगर आपके मन में भी कहीं डर व्याप्त है और आपके घर में भय का वातावरण बना हुआ है तो हो सकता है ये Vaastu दोष की वजह से हो। तो अगर आप अपने घर पर प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी को इनवाइट करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आपके घर की Vaastu दोष को वो दूर करें तो तरीका बेहद आसान है। आपके टीवी स्क्रीन पर नीचे की तरफ जो नंबर्स फ्लैश हो रहे हैं उन पर कॉल करके आप प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से अपॉइंटमेंट फिक्स करके उन्हें अपने घर पर इन्वाइट कर सकते हैं। फिलहाल हम रुक रहे हैं एक बेहद छोटे से ब्रेक के लिए और ब्रेक के बाद प्रोफेसर शर्मा जी से जानेंगे कि इस Vaastu दोष को आप कैसे दूर कर सकते हैं। बने रहिए हमारे साथ।
किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से मिलने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आप देख रहे हैं किस्मत लाइव और मेरे साथ कार्यक्रम में मौजूद हैं प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी, जो आपको बता रहे हैं कि आपके घर में अगर कहीं Vaastu दोष है तो आप उसे दूर कैसे कर सकते हैं। लेकिन इससे पहले कॉलर ले लेते हैं। हमारे साथ सीमा जी जुड़ चुकी हैं, हरियाणा से हमें कॉल कर रही हैं। सीमा जी, बहुत बहुत स्वागत आपका, पूछिए अपना सवाल।
हाँ जी, नमस्कार पंडित जी।
नमस्कार सीमा जी, बोलिएगा।
जी पंडित जी, मुझे दो सवाल पूछने हैं। मेरा पहला सवाल ये है कि आ, मैं बहुत पढ़ी लिखी हूँ, डिग्री मेरे पास बहुत है, और लेकिन मैं कभी भी जॉब नहीं कर पाई, मुझे मतलब परमानेंट जॉब कभी भी नहीं मिली। और मेरा दूसरा सवाल ये है कि मुझे, मेरे पास अपना खुद का मकान नहीं है, प्रॉपर्टी में हिस्सा मिलने में हमें बहुत दिक्कत आ रही है, मकान कब तक होगा?
जी।
और जो है मेरे हस्बैंड की कुंडली देखकर किसी ने बताया था कि 48 इयर्स से पहले मकान मत बनाएं, क्या ऐसा सही होता है? ये बात सही है? और अभी उनकी एज जो है वो 41 के करीब है।
देखिएगा, जिस हिसाब से किसी ने कहा कि आप इससे पहले भवन मत बनाइएगा, ऐसी कोई बात नहीं है।
हाँ जी,
भवन तो जब आपका पॉकेट अलाउ करता है, ये सारे इंतजाम हो जाते हैं, आप भवन बना सकते हैं। जिस प्रकार से मैं आपकी आवाज़ को सुनता हूँ, आपने जैसे कहा कि मैंने बहुत सारी डिग्री ली हैं, बहुत तालीम लिया है, लेकिन उसके बावजूद भी हम सफल नहीं हो पाए।
हाँ जी, हाँ जी,
आपकी सफलता और असफलता का कारण क्या रहा? आपके बृहस्पति अत्यधिक वीक हैं, आपके मंगल अत्यधिक कमजोर हैं। मंगल और बृहस्पति के कमजोर होने से जीवन में कहीं ना कहीं हमें वो मुकाम नहीं मिल पाता है जिसकी हम चाह रखते हैं।
हाँ जी,
अब आपको क्या करना होगा, आप उपाय लिख लें।
हाँ जी। मुझे पंडित जी धोखा भी बहुत मिलता है लोगों से।
जी, आप उपाय लिख लें, मैं अब आपको उपाय लिखवा रहा हूं।
हाँ जी, हाँ जी,
आप क्या करें, बृहस्पतिवार के दिन मैं अक्सर यहां से विष्णु सहस्रनामावली का पाठ बताता हूं,
हाँ जी, वो मैं करती हूँ जी।
करते हैं ना?
हाँ जी, तीन महीने पहले शुरू किया है मैंने।
बहुत चलिए, बहुत अच्छा आपने कर दिया है।
हाँ जी,
उसके साथ एक उपाय और ऐड कर लें कि बृहस्पतिवार के दिन ही आप बेसन के पांच लड्डू भगवान श्री विश-, भगवान श्री विष्णु को चढ़ाना प्रारंभ कर दें।
हाँ जी, हाँ जी,
हर बृहस्प-, हर बृहस्पतिवार ऐसा करें, और यदि पॉसिबिलिटी हो सकती है तो आप अपनी सबसे छोटी उंगली में एक पन्ना जरूर पहन लें।
हाँ जी, हाँ जी।
सबसे छोटी उंगली में, लिटिल फिंगर में पांच से सात रत्ती में गोल्ड में या पंच धातु में बनवा करके बुधवार की प्रातःकाल गंगा जल से धो करके एक पन्ना आप जरूर पहनिएगा।
राइट हैंड में या लेफ्ट हैंड में?
नहीं, राइट हैंड में हमेशा आप कोई भी रतन राइट हैंड में ही पहना जाता है, ध्यान रखें।
राइट, हाँ जी,
एक बात और आपने करनी है मंगल के लिए, अगर हो सके तो शुद्ध आकृति का एक मंगल यंत्र जो तांबे की प्लेट के ऊपर बना हो, ट्रायंगल के रूप में बना हो, वो आप लाल कपड़े के ऊपर अपने घर में स्थापित कर दें। और म-, मंगल देवता की एक किताब आती है जिसमें मंगल देवता के 108 नाम लिखे होते हैं।
हाँ जी, हाँ जी,
प्रतिदिन आप मंगल देवता के 108 नाम लेंगी, प्रतिदिन 108 नाम पढ़िएगा, लेकिन मंगल का आप व्रत ना रखें, ये ध्यान रखें, क्योंकि आपको स्वभावगत बहुत ज्यादा आगे आगे क्रोध बढ़ जाएगा।
ठीक,
ज-, जरा ज-, जी चलिए, बहुत सुंदर बात है, लेकिन अभी आप व्रत ना रखें, आप व्रत ना रखें, केवल आप ये हनुमान जी के 108 नाम मंगल देवता के लेते रहिएगा।
हाँ जी। वैसे पंडित जी मैं हनुमान जी की भक्त हूँ। हाँ जी।
और एक हनुमान चालीसा के बाद में आता है हनुमान अष्टक, तो आप हनुमान अष्टक पढ़िएगा, हनुमान जी के 108 नाम लीजिएगा और साथ में विष्णु भगवान के 1000 नाम बृहस्पतिवार के दिन लीजिएगा, पाँच बेसन के लड्डू इस प्रकार से चढ़ाइएगा और मंगलवार के दिन दिन में कम से कम पाँच बार थोड़ा थोड़ा सा गुड़, जैसे हम टॉफी मुंह में रख लेते हैं, ऐसे उस पाँच बार उस गुड़ को यूज करिएगा।
हाँ जी।
फिर देखिएगा आपको कितनी सफलता मिलती है, कितनी मित्रों से कहीं से मधुरता मिलती है। दोनों ही कार्य आपके लिए श्रेष्ठ रहेंगे। जी
जी, बहुत बहुत शुक्रिया सीमा जी हमारे साथ जुड़ने के लिए। बहुत ही तफसील से प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी ने आपको उपाय बताए हैं और साथ ही कहा है कि अगर आप इन उपायों को करेंगी तो आपको फायदा जरूर होगा। प्रोफेसर शर्मा जी, हम Vaastu दोष की बात कर रहे थे, लेकिन अब बात करते हैं कि इस Vaastu दोष को हम दूर कैसे कर सकते हैं, क्योंकि आपने कहा कि घर में तोड़फोड़ करवाने से Vaastu दोष दूर नहीं हो सकता, तो फिर क्या कुछ किया जा सकता है?
देखिएगा, जहां वैसे भी बहुत से व्यक्ति हमें फ़ोन करते हैं कि शर्मा जी हम बहुत दूर हैं और हम भी वहाँ नहीं जा सकते हैं, समय का भी अभाव हो जाता है। गणपति महायंत्र, गणपति महायंत्र की स्थापना आप अपने घर में करें तो गणपति वैसे भी रिद्धि सिद्धि के देवता होते हैं और विघ्नों के विनाशक होते हैं। जब जीवन में विघ्न हमें ना छोड़ें तो महागणपति महायंत्र की स्थापना करें, रिद्धि सिद्धि का वास घर में आता है। साथ में विघ्नों को दूर करने के लिए भगवान श्री गणपति आपके घर में स्थापित हो जाते हैं। एक बात और, जिस घर में अत्यधिक डरावने सपना आते हों, जिस घर में उस इंसान को अक्सर मुर्दे नजर आते हों सपन में, जिस इंसान को ऐसे सपने नजर आते हों कि अगले दिन या दस दिन बाद वो सपने सच्चे हो जाते हों, और यदि उसको कोई नेगेटिव सपना दिखा है और व्यक्ति डर गया है कि हे भगवान कहीं ये सच्चा ना हो जाए। कभी-कभी रात को आप कोई भयानक सपना देख रहे होते हैं, कोई चोर डाकू आपके पीछे लगा होता है, कोई हिंसक पशु आपके पीछे दौड़ रहा होता है और आप सपने में ही पसीना पसीना हो जाते हैं, लेकिन जैसे ही आपकी आंख खुलती है आप कहते हैं भगवान हम तो बच गए, क्योंकि वो सपना होता है। तो यदि आपको कुछ ऐसे नेगेटिव सपने दिखते हैं तो आप सबसे पहले क्या करें, जल भर के चांदी के या स्टील के पात्र में अपने सिराने रखिएगा। प्रातःकाल उठते ही सबसे पहले आप अपने हाथ की रेखाओं को ऐसे आपस में रगड़ के चेहरे पर मलें। उसके बाद वो जल उठा करके <clears throat> आप किसी भी कांटेदार वृक्ष में डालिएगा। लेकिन ध्यान रखें, जब वो जल कांटेदार वृक्ष में आप डालते हैं, पाँच बार आप बोलिएगा, माधव माधव माधव। श्री कृष्ण जी को माधव भी कहते हैं। कांटेदार वृक्ष में ही क्यों? उस स्वप्न का फल कट जाएगा। एक बात और अहम ध्यान रखें, जब भी ऐसे भवन में आपको बुरे सपने नज़र आते हैं, उस सपने को बता देना चाहिए, बांट देना चाहिए। बुरा सपन बांटने से, बताने से कट जाता है, उसका फल नष्ट हो जाता है। और अगर यदि आपको अच्छा सपने दिखता है कि आप बहुत अच्छे मार्क्स से पास हो गए, आपको बहुत अच्छा भवन मिल गया, मतलब जो आपको अच्छा लगता है, आपको ऐसी कोई पॉजिटिव बात नज़र आती है, हर किसी व्यक्ति के सामने उस सपने का ज़िक्र नहीं करना चाहिए। ऐसे व्यक्ति को बताइए जो आपके लिए हित की बात सोचता हो या जिससे आपका बहुत प्रेम हो। या मन में रखिए, सिर्फ़ भगवान को वो बता दीजिए अपना स्वप्न, हे हे प्रभु, मैं नहीं जानता, मैं नहीं जानती कि रात मुझे ये स्वप्न दिखाई दिया, इसका क्या अर्थ है? आपकी कृपा से जो अच्छा दिखा है वो सब कुछ शुभ हो जाए। जी।
जी। प्रोफेसर शर्मा जी, कई बार हमने घर में देखा है कि कुछ लोग बहुत महीने तक घर में रद्दी को रखते हैं या फिर घर में जो स्टोर रूम होता है उसमें पुराना सामान रखे रखते हैं। क्या इन सब चीज़ों की वजह से या फिर पुरानी घड़ी जो है या फिर घर में घड़ी जो है अगर बंद पड़ी है, उन सब चीज़ों की वजह से भी घर का वातावरण अशुद्ध होता है?
देखिएगा, वैसे तो बहुत ज़्यादा कूड़ा करकट जहाँ घर में रखा होता है वो बहुत अच्छा नहीं माना जाता, लेकिन इन सब चीज़ों से प्रभाव तो होता है, उतना नहीं होता जितने आपके घर की बनावट से होता है। आपके घर के अंदर अगर अशुद्ध स्थिति के कोण बने हों, आपका कमरा चतुर्भुजी आकृति का बना हो, आपकी रूफ चतुर्भुजी आकृति की बनी हो, तो इंसान के माइंड को चक्कर दिला देती है, कभी सुख नहीं रह पाएगा उसके नीचे। आपका भवन त्रिकोणी रूप में बना हो, आपका प्लॉट एल शेप में हो, आपका प्लॉट टी पॉइंट पे हो, आपका प्लॉट बहुत ज़्यादा घने वृक्षों से आवेष्टित हो, आपका प्लॉट बिल्कुल अंधकार में हो, आपके घर में बिल्कुल भी सूर्य नारायण की एक किरण भी न आती हो। एक नहीं सैकड़ों रास्ते हैं आपके घर के Vaastu क्षेत्र को बिगाड़ने के लिए। तो हमें खाली यही नहीं देखना है कि हम ये गुलदस्ता उठा करके यहाँ से यहाँ रख दें, या हम कोई ऐसी वेल घर में लटका लें, या ऐसा कुछ कर लें उससे Vaastu दूर हो जाएगा, ऐसा नहीं होता। हम ये तोड़ते रहें फोड़ते रहें उससे Vaastu दूर नहीं होता। एक एक एंगल को, एक एक चीज़ को हमें बारीकी से देखना पड़ता है। अगर बंद घड़ी रुक जाए तो यहाँ पर पे ग्लास लगा करके कितना उस व्यक्ति को एक एक पुर्जा चेक करना पड़ता है उस छोटी सी घड़ी चलाने के लिए। और आपका भवन 250 मीटर में बनाए, 500 मीटर में बनाए, तो घर के एक एक कोने को देखने के लिए, एक एक बात को समझने के लिए एक समय लगता है और उसके बहुत ज़्यादा उसका मंथन करना पड़ता है।
जी, तो अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में भी सुख समृद्धि का वास हो और आपके घर में ढेर सारी खुशियां आए, तो अपने घर पर आप अपने Vaastu विजिट करवा सकते हैं प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। उसका तरीका बेहद आसान है। आपके टीवी स्क्रीन पर नीचे की तरफ जो नंबर्स फ्लैश हो रहे हैं उन पर कॉल करके आप अपॉइंटमेंट फिक्स कर सकते हैं और इन्वाइट कर सकते हैं प्रोफेसर शर्मा जी को अपने घर के Vaastu दोष को दूर करने के लिए। प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी, आप कार्यक्रम में आए, इतनी अच्छी जानकारी आपने दर्शकों को दी, साथ ही ये भी बताया कि किस तरह से Vaastu दोष को दूर कर सकते हैं। यहाँ आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
नमस्कार।
हमारे इस खास कार्यक्रम किस्मत लाइव में आज बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि अब आपको पता चल गया होगा कि घर में तोड़फोड़ करवाने से Vaastu दोष दूर नहीं होता है और जिन जिन उपायों को आप कर सकते हैं वो अब आप करेंगे तो आपके घर में ढेर सारी खुशियां आए। इसी कामना के साथ, इसी दुआ के साथ आज चाहेंगे इजाजत, लेकिन कल फिर करेंगे मुलाकात। तब तक के लिए बने रहिए पी सेवन न्यूज के साथ। नमस्कार।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं Vaastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। वैदिक पद्धति व सरल उपायों सहित शुद्ध जन्मपत्री बनवाने के लिए एवं घर, ऑफिस या फैक्ट्री का Vaastu विजिट शर्मा जी से करवाने के लिए संस्थान से संपर्क कर सकते हैं।
हमारा पता है Shubh Labh Jyotish and Vastu research centre, C three, ground floor, Ashoka Niketan, near Yamuna sports complex, Delhi 92.